ये वीडियो उन सभी छात्रों के लिए है जो बीटेक, बीए एंड बीसी ए में पर्चुइंग है इसे कोई फरक नहीं पड़ता है कि आप कॉंजी फिल्ड में हो लेकिन आप अगर रेजुएशन कर रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए बहुत यूस्पुल होने वाला है आप जड़ा सोचिए कि आप जब स्कूल में थे तो आप एक अच्छी कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए स्कूल में कितनी फीज बरते थे, स्कूल के टाइम में कितनी मैनत करते थे कभी आपने अपने आपसे पूछा कि ये सब आपने एक शीट के लिए क्यों किया है आपके माता-पिता ने आपके स्कूल के लिए आपकी कॉलेज के लिए इतनी सारी फीस खर्च की इसके लिए एक अच्छी जॉब आपको मिल जाए उसके लिए जो जॉब आपको पर येर 20 लाग का पैकेज दें जिसकी वज़ा से आने वाले 30 साल तक आप एक अच्छी जीवन जी सको अब आपके दिमाग में सवाल आ रहा हो गया कि अभी तुम्हें फर्स सेमिस्टर में हो अभी तुम्हें फूर्ट सेमिस्टर में वह भी तो में पढ़ाई के उपर फोकस कर तो अगर आप यह फोकस नहीं करोगे तो आप भी उन 63 परसंट लोगों में आ जाओगे जो भारत में बेरोजगार है और जो उसका ग्रेजुएशन कंपलिट होने के बाद 20 से 25,000 की जौब कर रहे हैं और उसमें ही खुश है अब आपके निमाग में सवाल होगा तो सर हम ऐसी अच्छी जॉब अभी से कैसे पा सकते हैं कभी से अभी से उसके लिए कैसे मेहनत कर सकते हैं इस सभी चीजों का सॉलुशन लेकर के मैं प्रियश पटेल आज आ गया हूं आपके साथ तो मैं रिक्वेस्ट करूगा कि वीडियो एंड तक देखना ताकि ये वीडियो आपकी लाइफ के चेंजिंग वीडियो बन सकती है तो देखो एक अच्छी जॉब काने के लिए एक अच्छा रिसल्ट चाहिए होता एक अच्छा परसंटेज चाहिए होता लेकिन आप जो कोई भी चीजे कॉलेज के अंदर पढ़ते हो क्या वो रियल लाइफ में एप्लीकेबल ह लखना है कि आप जो परसंटेज के उपर फोकस करते हो उसकी जगह पे आपको कंपनी में क्या एक्च्छल में रिक्वार्मेंट है उसके उपर फोकस करना जरूरी रहेगा अगर आपको कंपनी के रिलेटेट सारी चीज़े सीखनी है तो आप बहुत सारे प्लैट्फरम है जैसे के यूटूब है वहां से भी यह सारी चीज़े सीख सकते हो लेकिन सवाल यह आता है कि हैंड्स-on experience क्या आपको मिलेगा आप जो कोई भी ऑनलाइन वीडियोस लेखते हो क्या वो अप तुदबाग कंपनी है तो अब आपको यह सारी चीज़ों पर ही फोकस करना पर उनको अच्छी जॉब नहीं ही मिलती है अब आते हैं हमारे वापिस आपका जो सवाल था के सर अच्छी जॉब हमें कैसे मिलेगी तो इस सबका आंसर है एक ऑनलाइन वेबिनार में जो ऑनलाइन वेबिनार कंड़क करने वाले हैं आयटी एंस के स्टूरेंट्स जिनों जब कॉलेज में थे तब ही अच्छी अच्छी कंपनी जैसे कि सिम्संग है इसरो है माइक्रोफ है उसमें जॉब पाली थी जो स्पीकर है वो देश के सबसे प्रतिस्टिट आयाइटी कंपनी के ग्रेजुएट है त्रीविक्रम एर 93 के साथ आयाइटी दिल्ली से वहाँ पे एक लिंक अविलेबल है वो लिंक में रजिस्टर करिए और ये ओनलाइन वेबिनार में आप आपके माता पिता के साथ भी बैठिये ताकि उनको भी पता चले कि अब एक अच्छी जॉब पाने के लिए स्किल की जरूरत है और स्किल लेना महुत आसान है अगर आ आगे ले जाने में मदद करें तो ऐसी ही न्यू अप्डेट के साथ हम वापीस मिलेगे चैनल पर नए हैं तो चानल को जरूर सब्सक्राइब करना बैल आइकन को प्रेस करना ताकि आने वाली सब भी अप्डेट्स आपको इंस्टन्ट मिलती रहे बाबाई टेक के लिए